हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज़ में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों यदि आप इंटरनेट चलाते हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जी हां दोस्तों, इंटरनेट की बढ़ने वाली है स्पीड, जल्द शुरू होगी 5G की सुविधा। जी हां दोस्तों, भारत में इंटरनेट की स्पीड अब वर्ल्ड स्तर पर होने वाली है। इसी साल 5G की सुविधा इंटरनेट उपभोक्ताओं को मिलनी शुरू हो जाएगी। दूरसंचार मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि अगले 100 दिनों में 5G spectrum की स्टैंडिंग शुरू करने का लक्ष्य बनाया गया है। पदभार संभालने के तुरंत बाद मंत्रालय के लिए कार्य योजना तय करते हुए प्रसाद ने एक और बड़ी बात कह दी कि 5G और अन्य ब्रांड के लिए स्पेक्ट्रम नीलामी इसी साल की जाएगी। उन्होंने कहा है कि संकट से घिरी सार्वजनिक क्षेत्र की दूरसंचार कंपनियां भारत संचार निगम और महानगर टेलीकॉम के पुनरुद्धार उसकी प्राथमिकता के सबसे ऊपर है। उन्होंने कहा है कि मुझे भरोसा है कि चालू वर्ष में हम स्पेक्ट्रम की नीलामी करेंगे, हमारे पास पर्याप्त स्पेक्ट्रम उपलब्ध है। भारतीय दूरसंचार निगम प्राधिकरण यानी ट्राई ने 8644 मेगावाट दूरसंचार फ्रीक्वेंसी की नीलामी की सिफारिश की है। इसमें 5G services के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी शामिल है। इसके लिए अनुमानित कुल आधार 4.9 लाख करोड़ रुपए है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पाकिस्तान की डी कंपनी में भी amit shah का खौफ, दहशत में आया दाऊद इब्राहिम। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम पहले से ही खौफ में है। वहीं अब amit shah के केंद्रीय गृह मंत्री बनने के बाद से डी कंपनी में खलबली मच गई है। खुफिया जानकारी के मुताबिक डी कंपनी और उसके गुर्गे को कई तरीके के डर सता रहा है। बड़ा डर यह है कि देश के सबसे बड़े और सबसे शक्तिशाली मंत्रालय पर amit shah के काजिब होने के बाद अब गृह मंत्रालय में धूल खाती पुराने फाइलें फिर से खुल सकती है और इस मामले में तेजी से फैसले लेने की कार्रवाई शुरू हो सकती है। कभी जमीन के अंडरवर्ल्ड डॉन की डी कंपनी की दहशत आया हुआ है और वहीं डी कंपनी आज मोदी शाह और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल की टिगड़ी को बौखलाई हुई है। डी कंपनी के इस डर का खुलासा तब हुआ जब एजेंसियों की खुफिया जानकारी मिली कि दाऊद इब्राहिम के बेहद करीब माने जाने वाले छोटा शकील ने हाल ही में एक अज्ञात ठिकानों पर अपने खासम खास गुर्गे को बैठक के लिए बुलाई है। इस बैठक में शकील ने इंटरनेट ब्रेस्ट कॉन्फ्रेंस कॉल के जरिए दुनिया भर के बैठे अपने दूसरे गुर्गे से फोन पर बातचीत की। सूत्रों का दावा है कि मौजूदा हालात में खुद के लिए खतरा भाप रही डी कंपनी ने इस बैठक में अपने कॉल कारनामों को अंजाम देने की अपनी रणनीति तय करते हुए सभी कदम कदम फूक फूक कर रखने का फैसला किया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, कश्मीर पर इस्लामी देशों के संगठन के रुख को भारत ने नकारा, कहा यह आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं आता। जी हां दोस्तों, भारत ने इस्लामिक देशों के संगठन ओआईसी के कश्मीर संबंधित उल्लेख को लेकर के एक बार फिर अस्वीकार बताते हुए खारिज कर दिया है और कहा है कि जम्मू कश्मीर ओआईसी के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है और यह एक भारत का एक अभिन्न हिस्सा है।
विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा है कि हम 31 मई को सऊदी अरब में मक्का मदीना के ओआईसी के चौदहवें बैठक में मंजूरी अंतिम बयान में भारत के विभिन्न हिस्से के बारे में अस्वीकार उल्लेख को बारे में एक बार फिर से खारिज करते हैं। उन्होंने कहा है कि जम्मू कश्मीर राज्य भारत का एक अभिन्न हिस्सा है और इसे जुड़ा हुआ मामला ओआईसी के अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है। उन्होंने जोर देते हुए कहा है कि भारत यह एक दोहराता है और ओआईसी के ऐसे अवांछनीय उल्लेख को बताना चाहिए। आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय संगठन ओआईसी में सत्तावन देश सदस्य हैं, जिसमें से तिरपन मुस्लिम बहुल देश हैं। आपको बता दें कि पिछले शुक्रवार को पवित्र शहर मक्का में आयोजित ओआईसी के चौदहवें बैठक में आयोजित किया गया था, जिसमें से मुस्लिम देशों के नेताएं उसमें शामिल हुए थे। बैठक में कश्मीर के संबंध में कथित मानवाधिकार के हनन का विषय उठाया गया था और भारत के वहां संयुक्त राष्ट्र आयोग और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठन को जाने की अनुमति देने को कहा गया था। इसमें से पहले भी मार्च में भारतीय विदेश मंत्रालय में कहा गया था कि जम्मू कश्मीर भारत का एक अभिन्न अंग है और भारत के लिए यह पूरी तरीके से आंतरिक मामला है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, बीजेपी पर फिर बरसी ममता बनर्जी, ईवीएम की जगह बैलेट पेपर से चुनाव करने की मांग को दोहराया। जी हाँ दोस्तों, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी बनाम बीजेपी की लड़ाई थमने का नाम नहीं ले रही है। जय श्री राम के नारे को लेकर के ममता बनर्जी को घेर रही बीजेपी पर ममता बनर्जी ने पलटवार किया है। ममता बनर्जी ने एक बार फिर ईवीएम का मुद्दा उठाते हुए बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग की है। ईवीएम की छेड़छाड़ के आरोप लगाते हुए ममता बनर्जी ने जांच की मांग की है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी पश्चिम बंगाल के बारे में फर्जी खबरें फैलाने की कोशिश कर रही है। टीएमसी घर घर जाकर के प्रचार करेगी। लोकतंत्र बचाओ, हमें ईवीएम नहीं चाहिए, मतपत्र पर लौटे। जी हां दोस्तों, ईवीएम पर सवाल उठाते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि केवल दो प्रतिशत ईवीएम को टैली किया गया है। इस बात का क्या सबूत है कि बाकी अंठानवे प्रतिशत ईवीएम से छेड़छाड़ नहीं की गई है। उन्होंने कहा है कि तृणमूल कांग्रेस स्वतंत्र और निष्पक्ष के लिए बैलेट बॉक्स की वापसी की मांग को लेकर के आंदोलन करेगी। ममता बनर्जी ने बीजेपी का नाम लिए बिना उन्होंने कहा है कि बंगाल में बड़े पैमाने पर लोकसभा चुनाव को पैसा खर्च किया गया है। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि पश्चिम बंगाल में राजनीतिक फायदे के लिए संवैधानिक संस्थाओं का गलत इस्तेमाल किया गया है। उन्होंने कहा है कि बीजेपी अब हद कर रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि वे ज्यादा दिन बंगाल में नहीं टिक रहे हैं। यही कारण है कि वे तृणमूल कांग्रेस पार्टी कार्यकर्ताओं पर जबरन कब्जा करने का प्रयास कर रही हैं। ममता बनर्जी ने कहा है कि टीएमसी के कार्यकर्ताओं ने पिछले लोकसभा चुनाव में पैसे और बाहुबली के खिलाफ पूरे दिल और आत्मा से लड़ाई लड़ी। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, कश्मीर राजनीतिक समस्या समाधान के लिए पाकिस्तान को भी शामिल करो। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और पीपुल डेमोक्रेटिक फ्रंट के अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने कश्मीर समस्या को राजनीतिक समस्या करार दिया है और कहा है कि इस राजनीतिक मसले के लिए राजनीतिक स्तर पर समाधान की जरूरत है। इस मसले में पाकिस्तान समेत सभी पक्षों को शामिल किया जाना चाहिए। आपको बता दें कि बीजेपी के समर्थक में जम्मू कश्मीर में सरकार चला चुकी महबूबा मुफ्ती ने ट्वीट करके कहा है कि इस राजनीतिक मसले में राजनीतिक समाधान की जरूरत है, हमें पाकिस्तान समेत सभी पक्ष शामिल हो। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा है कि उन्नीस से ही सरकारें कश्मीर की सुरक्षा के चश्मे से देखती रही है। नए गृह मंत्री amit shah के बल प्रयोग के माध्यम से त्वरित सुरक्षा की उम्मीद करना है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि प्रचंड जनादेश के साथ एक बार फिर से सत्ता में आई मोदी सरकार ने लोकसभा चुनाव प्रचार के दौरान राज्य में 370 और अनुच्छेद 35 ए समाप्त करने का वादा किया था। बीजेपी के संकल्प पत्र में भी इसका उल्लेख किया गया था। पार्टी के अध्यक्ष amit shah को नई सरकार में राजनाथ सिंह की जगह गृह मंत्री बनाए जाने के बाद उसमें कश्मीर के हालात से कड़ाई के निपटने की उम्मीद जताई जा रही है। आपको बता दें कि इससे पहले महबूबा मुफ्ती ने हुर्रियत कांग्रेस अध्यक्ष मीर वाइस उमर अब्दुल्ला को उम्मीद जताई है कि पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान की बातचीत की पेशकश पर एनडीए को नई सरकार गंभीरता से विचार करनी होगी। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अब मुस्लिम देशों की बढ़ने लगी है ताकत, अमेरिका और इसराइल के खिलाफ उठाने लगे हैं आवाज। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान के संसदीय मामलों के मंत्री ने कहा है कि अमेरिकी प्रतिबंधों के मुकाबले से हम ईरान का समर्थन करते हैं। अली मोहम्मद खान का कहना है कि तेहरान के विरुद्ध अमेरिका के एक पक्षीय प्रतिबंधों के मुकाबले से इस्लामाबाद इस्लामी गणतंत्र ईरान के साथ है। उन्होंने कुष्ठ दिवस के अवसर पर इस्लामाबाद में ईरान के दूतावास में अपने संबंधों में कहा है कि ईरान का दुश्मन पाकिस्तान का दुश्मन है। पार्स टुडे डॉट कॉम के अनुसार पाकिस्तान के संसदीय मामलों के मंत्री ने कहा है कि पाकिस्तान की जनता और वहां की सरकार ईरान के विरुद्ध अमेरिका के शत्रुतापूर्ण प्रतिबंधों के खिलाफ है। जियोनियों के मुकाबले में ईरान की ओर से फिलिस्तीनियों के समर्थन की सराहना करते हुए अली मोहम्मद खान ने इस्लामी राष्ट्रों की मांग की है और वे फिलिस्तीनियों के समर्थन के लिए आगे आएंगे। पाकिस्तान के संसदीय मामलों के मंत्री अली मोहम्मद खान ने यह बल देकर के कहा है कि अवैध जियोनियो शासन पाकिस्तान का सबसे बड़ा शत्रु है। उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद निश्चित रूप से फिलिस्तीनियों की आकांक्षाओं का सम्मान करता है। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, भारतीय वायुसेना का ए एन बत्तीस विमान गायब, राजनाथ सिंह ने सर्च ऑपरेशन की पूरी जानकारी ली। जी हाँ दोस्तों, भारतीय वायुसेना का एक ए एन बत्तीस विमान आज चीन सीमा के करीब अरुणाचल प्रदेश से गायब हो गया है। रूस में बने इस एंटोनोव मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के पायलट और बाकी क्रू के सदस्यों समेत तेरह लोग सवार थे। वायुसेना के मुताबिक विमान को खोजने के लिए सभी संसाधनों का उपयोग किया जा रहा है, जिसमें लड़ाकू विमान सहित थल सेना की टुकड़ियां भी शामिल है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वायुसेना से सर्च ऑपरेशन की पूरी जानकारी ली है। आपको बता दें कि आज करीबन एक बजे वायुसेना का ए एन विमान असम के जोरहट से अरुणाचल प्रदेश के मेचुका एडवांस लैंडिंग ग्राउंड के लिए निकला था। विमान में कुल तेरह लोग सवार थे, जिसमें से दोपहर एक बजे इस विमान में एटीसी से संपर्क किया गया, लेकिन उसके बाद से इसका कोई अता पता नहीं है। अब तय समय पर यह विमान मेचुका नहीं पहुंचा है और न ही कोई संपर्क हो पाया है, तो वायुसेना ने इसके लिए सर्च ऑपरेशन जारी कर दिया है। आपको बता दें कि इस विमान एक विंग कमांडर, एक स्क्वाड्रन लीडर, चार फ्लाइट लेफ्टिनेंट और सात एयरमैन सवार थे।
ये विमान जोरहट स्थित तैंतालीस एयरक्राफ्ट का ही था। चीन सीमा के करीब अरुणाचल प्रदेश के मेकुचा में वर्ष 2017 में भी एक लैंडिंग ग्राउंड को शुरू किया गया था। यहाँ जल्द ही सिविल फ्लाइट भी ले जाने की योजना बनाई गई थी। मेकुचा एयर स्ट्रिप चीन सीमा के बेहद करीब है और देश के सबसे दुरुस्त और दुर्गम इलाकों में से एक है। आपको बता दें कि इससे पहले भी 2009 में भी मेकुचा के करीबन ए एन बत्तीस विमान क्रैश हो गया था, जिसमें से सभी तेरह लोगों की जान चली गई थी। वर्ष 2016 में भी तमिलनाडु के ताम्बरम में पोर्ट ब्लेयर जा रहा वायुसेना का एक ए एन बत्तीस समंदर के ऊपर से गायब हो गया था, जिसका आज तक कोई अता पता नहीं चल पाया है। इस विमान में कुल उनतीस लोग सवार।